नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अयोध्या के राम मंदिर में 2023 से दर्शन देंगे रामलला, 2025 तक पूरा होगा मंदिर निर्माण कार्य। अयोध्या का राम मंदिर वर्ष 2023 तक तैयार हो जाएगा और श्रद्धालुओं को रामलला के दर्शन मंदिर में होने लगेंगे। बता दें, एएनआई न्यूज एजेंसी ने यह जानकारी सूत्रों के हवाले से दी है। सूत्रों के हवाले से यह जानकारी भी सामने आई है कि मंदिर का ग्राउंड फ्लोर वर्ष 2023 तक तैयार हो जाएगा। हालांकि मंदिर निर्माण का कार्य 2025 तक पूरा होने की उम्मीद है। मंदिर का ग्राउंड फ्लोर जब पूरा हो जाएगा तो रामलला की मूर्ति को मंदिर में स्थानांतरित कर दिए जाएंगे। नियुक्ति नियमावली को आज कैबिनेट से मिलेगी हरी झंडी। झारखंड में नियुक्ति नियमावली को गुरुवार को कैबिनेट से हरी झंडी मिल सकती है। इसके बाद अब झारखंड कर्मचारी चयन आयोग नियुक्ति के लिए दो अलग अलग परीक्षाओं का आयोजन नहीं कर एक ही परीक्षा से काम चलाएगा। सरकार इस बात को भी अंगीकार करने जा रही है कि झारखंड से मैट्रिक और इंटर पास लोगों को नियुक्ति में प्राथमिकता दी जाए। कार्मिक विभाग ने पिछले महीने तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की नौकरियों में झारखंड से ही मैट्रिक व इंटर पास करने वाले छात्रों को प्राथमिकता देने का प्रस्ताव तैयार किया था। झारखंड में 300 करोड़ का जीएसटी घोटाला। झारखंड में जीएसटी घोटाले की कई स्तरीय जांच के बाद अब लगभग तय हो गया है कि 19 कंपनियों ने फर्जीवाड़ा कर करीब 300 करोड़ का घोटाला किया है। सीजीएसटी रांची के स्तर से इन कंपनियों की जांच के बाद यह फाइनल आंकड़ा सामने आया है। बता दें कि जीएसटी के तहत फर्जी तरीके से इनपुट टैक्स क्रेडिट का लाभ लेने वाली कंपनियों के बारे में पूर्व में राज्य के वाणिज्य कर विभाग ने भी खुलासा किया था। सीजीएसटी ने इसी जांच को आगे बढ़ाते हुए अब घोटाले से जुड़ी स्थिति साफ कर दी है। झारखंड में रजिस्टर्ड उन्नीस कंपनियों ने 300 करोड़ का घपला कर छब्बीस दशमलव पाँच एक करोड़ रुपए की टैक्स चोरी की है। सेवेंथ जेपीएससी पीटी परीक्षा 12 सितंबर को। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा सातवीं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की तारीख की घोषणा कर दी गई है। प्रारंभिक परीक्षा 12 सितंबर को आयोजित की जाएगी। कोरोना गाइडलाइन का पालन कर जेपीएससी की पीटी की परीक्षा आयोजित होगी। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण पिछली परीक्षा स्थगित कर दी गई थी। अब झारखंड लोक सेवा आयोग ने बुधवार को सातवीं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की संभावित तारीख जारी कर दी है। धनबाद जज मामला। धनबाद सिविल कोर्ट के जज उत्तम आनंद की हत्या मामले में सीबीआई की दिल्ली स्पेशल क्राइम ब्रांच एक ने बुधवार को केस दर्ज कर लिया है। इसके साथ ही जांच में तेजी आ गई है। वहीं जांच के लिए दिल्ली से आई सीबीआई की टीम बुधवार की शाम धनबाद भी पहुंच गई है। उम्मीद है कि गुरुवार को फॉरेंसिक एक्सपर्ट की टीम भी धनबाद पहुंच सकती है। धनबाद जज मौत मामले में जांच के लिए सीबीआई ने दिल्ली स्पेशल क्राइम ब्रांच एक के सीनियर एसपी जगरूप एस गुसिन्हा के नेतृत्व में 20 अफसरों की स्पेशल टीम बनाई है।
सीएम हेमंत के निर्देश पर सलीमा के घर लगा टीवी। सीएम हेमंत सोरेन के संज्ञान में यह बात आते ही सिमडेगा डीसी सुशांत गौरव को समस्या के समाधान का निर्देश दिया गया। बता दें, डीसी ने तत्काल पहल करते हुए जिला खेल पदाधिकारी तुषार राय को सलीमा टेटे के घर सेमीफाइनल मैच के पहले टीवी लगाने का निर्देश दिया था। निर्देश पर अमल हुआ और सलीमा के परिजन एवं गाँव वाले सेमीफाइनल मैच टीवी पर लाइव देख पाए। झारखंड के ग्यारह जिलों में 2500 माध्यमिक टीचर्स की बहाली। झारखंड के ग्यारह जिलों में जल्द 2500 टीचर्स की वैकेंसी आने वाली है। बता दें, राज्य के माध्यमिक स्कूलों में स्नातक प्रशिक्षित टीचर की नियुक्ति होने वाली है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद झारखंड की स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने कार्मिक विभाग से नियुक्ति संबंधी राय मांगी है। वहीं नियुक्ति प्रक्रिया को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। बता दें, राज्य के हजारीबाग, रामगढ़, कोडरमा, धनबाद, बोकारो, पलामू, चतरा, गिरिडीह, गढ़वा, देवघर और गोड्डा जिले के लिए करीब 2500 माध्यमिक शिक्षकों की बहाली होनी है। मैट्रिक इंटर के रिजल्ट में त्रुटि को लेकर जैक चेयरमैन को घेराव। झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट का रिजल्ट निकलने के साथ ही त्रुटि को लेकर विरोध प्रदर्शन जारी है। इसी क्रम में एनएसयूआई ने जैक बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर अरविंद सिंह का घेराव किया और उन्हें ज्ञापन सौंपा। जैक बोर्ड के चेयरमैन ने उन्हें आश्वासन दिया है कि शीघ्र ही इस मामले में निर्णय लिया जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एवं शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के संज्ञान में ये मामला दिया गया है। सरकार गिराने की साजिश, आरोपियों को रिमांड पर लेगी रांची पुलिस। झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार गिराने की साजिश रचने की तीनों आरोपियों को रिमांड पर लेने के लिए रांची पुलिस ने सिविल कोर्ट में आवेदन दिया है। इन आरोपियों को रिमांड पर लेकर पुलिस पूछताछ करेगी। आपको बता दें कि पिछले दिनों पुलिस ने तीनों आरोपियों को विधायकों के खरीद फरोख्त मामले में जेल भेजा था। झारखंड में विधायकों के खरीद फरोख्त मामले में पुलिस ने रांची सिविल कोर्ट में आवेदन दिया है और आरोपियों को रिमांड पर लेने की मांग की है। झारखंड में तीस नए केस मिले हैं, जो रांची से सात, पूर्वी सिंहभूम से तीन, धनबाद से छः, रामगढ़ से आठ, कोडरमा से एक, गुमला से दो, साहिबगंज से दो, पाकुड़ से एक मिले हैं। झारखंड में इकतालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ तेईस है। भारत में बयालीस हज़ार सात सौ संतानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख चार हज़ार छः सौ अड़तालीस है। झारखंड में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए पीएचडी अनिवार्य। राज्यपाल रमेश बैस ने विश्वविद्यालय और कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर की सीधी नियुक्ति के लिए पीएचडी की डिग्री अनिवार्य करने से संबंधित रेगुलेशन पर अपनी मुहर लगा दी है। अब उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा अधिसूचना जारी करने की तिथि से झारखंड में यह नियम लागू हो जाएगा। हालांकि जो नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है उस पर यह नियम लागू नहीं होगा। अधिसूचना जारी होने की तिथि से नई रिक्ति के आधार पर शुरू होने वाली नियुक्ति प्रक्रिया में यह नियम लागू होगा।
सीबीएसई टेंथ रिजल्ट, झारखंड के निन्यानवे पॉइंट आठ एक विद्यार्थी पास। सीबीएसई दसवीं की परीक्षा में झारखंड के विद्यार्थियों ने शानदार सफलता प्राप्त की है। स्कूलों द्वारा उपलब्ध कराए गए रिजल्ट के अनुसार राज्य के चार विद्यार्थियों को निन्यानवे पॉइंट आठ जीरो फीसदी अंक मिले हैं, जिनमें डीपीएस धनबाद के आदिति झा व मनीष कुडू और गुरु नानक स्कूल रांची के जस सिमरन कौर व सादिक अमान को निन्यानवे पॉइंट आठ प्रतिशत अंक हासिल हुए हैं। रेमडेसिविर कालाबाजारी। रांची में रेमडेसिविर दवा की कालाबाजारी मामले के आरोपित राजीव सिंह का एक और बड़ा फर्जीवाड़ा सामने आया है। वह खुद को कभी रेल डीआईजी, कभी एससी आयोग के चेयरमैन का ओएसडी तो कभी food safety corporation of India director बताता था। अपना गलत परिचय देकर वह लोगों को झांसे में लेता था। इसकी ऑडियो सीआईडी के हाथ लगी है, तब मामला सामने आया। इसे लेकर रेमडेसिविर प्रकरण की जांच के लिए बनी सीआईडी की एसआईटी ने डोरंडा थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। स्कूल आने से पहले सभी शिक्षकों व कर्मियों का कोरोना जांच अनिवार्य। झारखंड में सरकारी तथा निजी स्कूलों के सभी शिक्षकों व कर्मियों को स्कूल आने से पहले कोरोना की जांच कराना होगा। रांची के जिला शिक्षा पदाधिकारी ने यह आदेश जारी किया है। उन्होंने जिला टास्क फोर्स की बैठक में लिए गए निर्णय तथा जिला प्रशासन के निर्देश के आलोक में आदेश जारी किया है। उन्होंने कहा है कि वैसे सभी सरकारी व निजी शैक्षणिक संस्थान जहां पठन पाठन शुरू किया जाना है, वहां के सभी शिक्षकों तथा कर्मियों को कोरोना जांच कराना अनिवार्य होगा। रांची के कुख्यात जमीन माफियाओं पर कार्रवाई की तैयारी में पुलिस। रांची में जमीन के मामलों में बढ़ी हत्या के मामलों को देखते हुए रांची पुलिस ने कार्रवाई की तैयारी कर दी है। जमीन माफियाओं पर नकेल कसने के लिए इनकी सूची तैयार किए जा रहे हैं। बता दें, जमीन माफियाओं पर अब सीसीए के तहत कार्रवाई की जाएगी। जिन पर जघन्य आपराधिक मामला दर्ज होंगे वे जिला बदर होंगे, जबकि जिनके खिलाफ छोटे मामले दर्ज होंगे उनके खिलाफ थाना हाजिरी की कार्रवाई की जाएगी। शिक्षकों के लिए वैक्सीन उपलब्ध कराने की मांग। शिक्षा विभाग ने स्वास्थ्य विभाग को पत्र लिखकर अपील की है कि शिक्षकों को प्राथमिकता के आधार पर वैक्सीन उपलब्ध कराई जाए ताकि वह स्कूलों में बच्चों को पढ़ा सके। बता दें कि राज्य सरकार की अनुमति के बाद शिक्षा विभाग ने 6 अगस्त से नौवीं से बारहवीं के छात्र छात्राओं को स्कूल में बुलाकर ऑफलाइन पढ़ाई का निर्णय लिया है। इसमें छात्र छात्राएं अभिभावकों की सहमति पर ही स्कूल आ सकेंगे। जो छात्र छात्राएं घर पर रहकर पढ़ना चाहेंगे उनके लिए डिजिटल कंटेंट और ऑनलाइन शिक्षा जारी रहेगी। धन्यवाद।